नमस्कार। दीपावली से पहले दीपावली की मिठाई मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। आप कन्या राशि के महिला हैं, पुरुष हैं, तो अभी से मुंह मीठा कर लीजिए, क्योंकि ऐसी बात बताने वाला हूँ जिस बात को सुनकर आपके मुंह में पानी आ जाएगा और आप दौड़कर मिठाई का डिब्बा ले आएंगे। और दीपावली तो आएगी जब आएगी, लेकिन आपके घर में आज से ही दीपावली की खुशियां मनने लगेंगी। ये जो भी बात बता रहा हूँ ये ग्रहों के आधार पर है, सत्य है हंड्रेड परसेंट। हाँ, आपके जीवन में कितनी सत्य बैठेंगी, आपको कितना मिलेगा, ये निर्भर करेगा आपके प्रयासों पर और आपकी जन्म कुंडली में बैठे हुए सितारों पर। दीपावली से पहले ग्रहों की ये स्थिति है, ध्यान से देखें कन्या राशि वाले लोग। ये दीपावली आपकी जिंदगी में शानदार खुशियां लाएगी, जो खुशियां आप चाहते थे। ये दीपावली धन भी देगी, सुख भी देगी, समृद्धि भी देगी और आपको हर परेशानियों से मुक्त भी करा देगी। मुसीबत इंसान को जब इंसान पर पड़ती है तो इंसान पागल हो जाता है, और जब मुसीबत हट जाती है तो इंसान मुस्कुराने लगता है। तो बस आपके मुस्कुराने के दिन आ गए हैं। आपके ऊपर दया है माँ लक्ष्मी की इस दीपावली में और आगे भी बनी रहेगी। तो कन्या राशि वालों, अब आपकी किस्मत में कुछ बेहतरीन होने वाला है नवंबर के महीने में। वैसे तो ये अक्टूबर से ही शुरू हो जाएगा, लेकिन इसके परिणाम आपको नवंबर में पूर्ण रूप से मिलेंगे। ये जो जानकारी है चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आप अगर लग्न राशि से देखना चाहें तो भी देख सकते हैं। मंगल जो है द्वितीय भाव में होंगे। शुक्र जो है आपके लिए लग्न में बैठे हुए होंगे। लग्न में शुक्र का बैठना यानी कि आप ऐसा समझ लें कि शुक्र यानी कि माँ लक्ष्मी, तो माँ लक्ष्मी आपके घर का जो सिंहासन है, आपका जो तख्त है, आपके घर की जो तिजोरी है, उस पर आकर विराजमान हो जाएंगी। तो मंगल द्वितीय भाव में, शुक्र जो है आपके लग्न में बैठेंगे। तो अद्भुत शानदार सफलता का महीना है नवंबर 2023 की दीपावली। ध्यान से कुंडली पर नजर डालें, शुक्र जो है नवंबर के महीने में लग्न में बैठे हुए हैं, बुध की राशि में यानी मित्र की राशि में। बुध है भगवान विष्णु और शुक्र है माँ लक्ष्मी, तो लक्ष्मी नारायण योग भी बन गया कन्या राशि में। इस दीपावली में धन की देवी माँ लक्ष्मी यानी शुक्र ग्रह आपके जीवन में एक सुंदरता को लेकर आएगा। पैसा जो होता है वो सबसे सुंदर चीज है इस दुनिया की, पैसे से सुंदर कुछ नहीं। तो पैसा आएगा आपके जीवन में, आपकी तारीफ होगी आपके हर काम में। पैसे आने का मतलब है कि आपके जो दुख कलेश हैं वो हट जाएंगे, जो पैसे आने के रास्ते में जो तकलीफें थी वो इस दीपावली से पहले ही दूर हो जाएंगी। ये दीपावली इच्छा पूर्ति की दीपावली होगी। इच्छा पूर्ति क्या, आपने जो सपने सजाए हैं, आपने जो सोचा है, वो लंबे समय से जो रुका हुआ है वो सब कुछ पूरा हो जाएगा।
आपको ग्रहों का आशीर्वाद मिलेगा, आपको आपके घर के बड़ों का आशीर्वाद मिलेगा, मान सम्मान पहचान दोनों आपको मिलने वाली है। ये दीपावली आपकी मेहनत का पूरा रिजल्ट देगी। ये मेहनत जो आपने अभी की है उसका भी, जो पिछले दिनों में की है उसका भी। पैसा और प्यार दोनों आपके जीवन में आने वाला है। व्यापार में आप मिसाल खड़ी कर देंगे, यानी कुछ इतना बड़ा कर देंगे कि लोग आपकी तारीफें करेंगे। आर्थिक रूप से आप संपन्न होंगे, पैसे की कोई कमी नहीं होगी। जो जिस लायक है, जो जिस लायक काम करता है, उस लायक उसे पैसा मिलेगा। नगद पैसा आपके पास आएगा, प्रॉपर्टी भी बनेगी, व्यापार में सब कुछ बढ़िया नहीं बहुत बढ़िया चलेगा। पैसा आने के रास्ते नौकरी में खुलेंगे, आपके अटके हुए काम पूरे होंगे, फंसे हुए पैसे मिलेंगे। टीवी, मीडिया, सोशल मीडिया में आप चमक जाएंगे, आपकी किस्मत चमक जाएगी। ये दीपावली आपको इतनी खुशी देकर जाएगी, इतनी यादगार यादें देकर जाएगी कि बरसों तक आप इस दीपावली को याद रखेंगे। और शुक्र की कृपा से, लक्ष्मी नारायण योग के बनने से आपकी दौलत बढ़ेगी, आपके परिवार में सुख शांति होगी। शुक्र की सीधी दृष्टि जो होगी वो सप्तम भाव पे होगी, तो आपका व्यापार भी अच्छा चलेगा, आपकी नौकरी भी अच्छी चलेगी। और देखिए ध्यान से, जहाँ पर 3 नंबर लिखा हुआ है, ये 10वां घर है, तो ये बुध का खुद का घर है। तो बुध देव जो है शुक्र के साथ मिलकर लक्ष्मी नारायण योग जब बनाएंगे तो आपका कार व्यापार भी बढ़िया चलेगा और देवगुरु बृहस्पति आपके घर में खुशियों की बरसात लेकर आएंगे, धन दौलत लेके आएंगे। क्योंकि जहाँ 4 नंबर लिखा है वहां पर 9 नंबर की राशि आती है, तो गुरुदेव आपको नाराज नहीं करेंगे इस दीपावली में, आपकी हर इच्छा पूरी होगी। मंगल, अगला ग्रह जो है वो है मंगल। मंगल जो है, एक बात मैं आपको बताना भूल गया, शुक्र आपको विदेश से भी पैसा कमा के देंगे। अब बात करते हैं मंगल ग्रह की। मंगल धन भाव में यानी सेकंड भाव में बैठे हैं, तो बहुत ही शानदार है। बस एक चीज का ध्यान रखना है, गुस्सा नहीं करना है। तो मंगल आपके परिवार को तकलीफों से दूर कर देंगे। ऐसा समझ लीजिए मंगल आपके जो, जो आपकी परिवार की जो तकलीफें थी, जो आपकी तकलीफें थी, उनको निगल जाएंगे, खा जाएंगे। ये दीपावली में आप ऐसा कह सकते हैं पटाखों के साथ होली के रंग भी उड़ेंगे। आपके जीवन में जो कठिनाइयां थी, मंगल उससे लड़कर उस कठिनाई का खात्मा कर देंगे। आपके जीवन में जो बुरे दिन थे, मंगल उसका समाप्ति कर देंगे। अब आपकी जो मेहनत है वो पैसा भी कमाएगी और डॉलर भी कमाएगी, यानी पैसा डॉलर से भी आएगा। आप जितनी मीठी वाणी बोलेंगे, जितना कम गुस्सा करेंगे, जितना धैर्य रखेंगे, उतने अमीर आदमी बनेंगे, उतने बड़े आदमी बनेंगे। ससुराल वालों से भी लाभ आपको मिल सकता है अगर आपकी शादी हो गई है। शादी के योग भी बनते हैं तो अच्छी ससुराल में आपका रिश्ता हो सकता है। दीपावली में खूब मंगल कार्य होंगे, मिठाइयाँ बटेंगी, सुख संदेश मिलेंगे। राहु की चीज़ों से आपको धन लाभ होने वाला है। राहु की जो चीज़ें हैं उनसे आपको धन लाभ होने वाला है।
गरीब नहीं रहेंगे आप, पैसा आता रहेगा, ज़रूरतों पर लगता रहेगा, खाने पीने के मामले में आप माहिर होंगे, खूब पकवान आपके बढ़ने वाले हैं। इस दीपावली में मंगल आपको आपकी मेहनत से कहीं गुना ज़्यादा अच्छा रिजल्ट दे देंगे। तो मंगल कतई पैसों की कमी नहीं करने वाले हैं। मंगल आपके अंदर साहस लेकर आने वाले हैं। हर कठिनाई से आप लड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे और जो लड़ गया, जो भिड़ गया कठिनाइयों से, जीत उसकी पक्की है। अगला जो आपको शुभ मौका मिलेगा दीपावली को खुशहाल बनाने का, वो करेंगे 4 नवंबर को। दीपावली से कुछ दिन पहले ही शनि मार्गी हो जाएंगे छठे भाव में। मानो या ना मानो, आप मेरी बात पे यकीन करें या ना करें, लेकिन आपके जीवन में जो शत्रु है, जो परेशानी है, जो तकलीफें हैं, जो कष्ट है, वो जड़ से मिटाने का काम शनिदेव करेंगे। मार्गी होते ही आपके जीवन में जिस भी क्षेत्र में, जिस भी पॉइंट पर परेशानियां आ रही थी, वहां पर शनिदेव अब मलहम लगा देंगे। परेशानियों पर मलहम लग जाएगा, परेशानियां जड़ से खत्म हो जाएंगी। अब नौकरी में तरक्की दूर नहीं, शनिदेव मेहरबान है। दीपावली में आप अपने काम से इतने जाने जाएंगे कि आपके बॉस आपके काम की तारीफ करेंगे। इस दीपावली में व्यापार दौड़ेगा, सभी दुखों को धो डालेंगे शनिदेव, आप ऐसा कह सकते हैं। आप इतने जिम्मेदार हो जाएंगे कि आपसे गलतियां नहीं होंगी। बच्चे पढ़ाई में इतने सजग हो जाएंगे कि वो मन लगाकर पढ़ेंगे। आप अनुशासन से पढ़ाई भी करेंगे, आप अनुशासन से अपना काम भी करेंगे, व्यापार भी करेंगे और गलतियां ना के बराबर होंगी या कहें हो ही नहीं सकती गलतियां। तो आपकी परेशानियों का दौर खत्म होने वाला है। आप सही तरीका चुनकर शत्रु का विनाश करेंगे, शत्रु से टकराएंगे लेकिन शत्रु को चूर चूर कर देंगे। आपको बड़ी कंपनियों से लाभ होगा, किसी एमएनसी कंपनी से लाभ होगा नौकरी व्यापार में। आप खेल कूद में भी बड़ा कमाल दिखा सकते हैं, कोई खिलाड़ी हैं अगर आप, तो शनि आपकी किस्मत में लिख देंगे सफलता अपनी कलम से। आप जमाने को कड़ी टक्कर देंगे, भाग्य का साथ मिलेगा, सही और सटीक निर्णय लेकर आप आगे बढ़ेंगे। नौकरी में आपका अच्छा प्रदर्शन होगा, आप अपनी योग्यता से तरक्की पाएंगे, वेतन बढ़ेगा, सैलरी बढ़ेगी, पुरस्कार मिलेगा, मनचाहा जीवन साथी मिलेगा, मनचाहा प्यार मिलेगा, जिससे दिवाली और भी ज़्यादा शानदार हो जाएगी। उम्मीद से डबल सुख सुविधाएं आपको शनि यहाँ पर देने वाले हैं, जीवन में खुशियां लाने वाले हैं। जीवन साथी के साथ आप अच्छा वक्त बिताने वाले हैं, प्रेमी प्रेम का दिल से एक दूसरे के करीब आने वाले हैं। पैसा डॉलर में भी कमाएंगे, नोट में भी कमाएंगे, सोने भी, सोने की ब्रिक्स भी आएंगी, चांदी भी आएगी, आभूषण भी आएंगे और आप माला माल हो जाएंगे। तो शनि की कृपा इतनी शानदार है कि शनि को दोस्त बना लीजिए। चौथा, गुरुदेव 30 अक्टूबर को राहु से मुक्त हो जाएंगे, दीपावली से लगभग 13-14 दिन पहले। तो गुरुदेव आपके जीवन में बाहर ला देंगे। सबसे पहले तो ये जान लें, आठवां घर शनि का होता है और ये मंगल से प्रभावित होता है, तो मंगल गुरु का मित्र है और शनि का शत्रु है। तो अगर आपको खुशियां पानी है तो मेरी बात मान लीजिए। आठवां घर यानी परेशानियों का घर, यानी मृत्यु का घर, यानी मृत्यु के से मिलते जुलते कष्टों का घर है, ये यमराज का घर है। तो आठवें घर में बृहस्पति देव, ध्यान से सुनिएगा, ये घर है मृत्यु का, कष्टों का, परेशानियों का, बहुत सारी तकलीफों का आठवां घर। और ये घर मोक्ष का भी है और ये अनएक्सपेक्टेड गेन का भी है, लाभ का भी है। तो आठवें घर में जब गुरुदेव राहु से मुक्त हो जाएंगे तो केवल ईश्वर की सहायता आपको मिलेगी। आप माने या ना माने, आप दिल से आंख बंद करके ईश्वर को याद करिएगा और अपनी परेशानी उनके समक्ष रख दीजिएगा। मंदिर जाकर रख दें या सच्चे मन से कहीं पर भी रख दें। मुसीबत छोटी हो या बड़ी हो, ईश्वर सीधे अपने लोक से आपके लिए सहायता भेजेंगे, इस बात की गारंटी है। इंसान के पास मत जाइएगा, भगवान से दो मिनट प्रार्थना करके सच्चे दिल से अपनी मुसीबत के बारे में बताइएगा। ईश्वर अपने लोक से, जिस भी ईश्वर को आप मानते होंगे, शंकर जी को मानेंगे तो शंकर जी कैलाश से भेजेंगे, है ना। तो ऐसे जो भी आप ईश्वर को मानते हैं उसका ध्यान करिएगा और कहिएगा ईश्वर मेरे जीवन में ये परेशानी है। मैं आपको कहता हूँ क्षण भर में आपकी परेशानी का अंत हो जाएगा। तो आठवें घर में जब राहु से मुक्त होंगे गुरु तो आपकी बात सीधे ईश्वर सुनेंगे। इस बीच में किसी इंसान को मत डालिएगा, सीधे ईश्वर से बात करिएगा। आई बात समझ में? दीपावली में अब मजा आने वाला है। दीपावली में आपकी बात सीधे भगवान से होने वाली है। मैं गारंटी से कह सकता हूं इस दीपावली में यमराज भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इतनी शुभ दीपावली है ये। आया मजा? ये मजा देने की वाली बात नहीं है, ये सत्यता है। अगर आपके सितारे मजबूत हैं तो ये दीपावली आपको खुशियों से भर देगी। सितारे कमजोर हैं तो फिर आप जाने, आपका काम जाने। मैं तो यही कह सकता हूं कि अगर आप मेहनत करते हैं और आपके सितारे मजबूत हैं तो फिर वारे न्यारे होने तय हैं। अगर सितारे कमजोर हैं और आप मेहनत नहीं करते हैं, आलसी हैं, तो फिर भगवान भरोसे बैठे रहिए, भगवान कुछ कर दे तो कर दे, इन हमारे और आपके बस की बात तो नहीं है कि हम कुछ कर पाएंगे। अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराइए। ये जन्म कुंडली की जांच कराते ही आप अपने सितारों को मजबूत कर सकते हैं। ऑप्शन है आपके पास, दिए गए नंबरों पर संपर्क करिए और अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए ताकि ये दीपावली बेकार ना जाए। इस दीपावली में सब कुछ मिल जाए। सितारे मजबूत होंगे तभी कुछ भी मिलेगा, अगर सितारे कमजोर हैं तो कुछ भी नहीं मिलेगा। इस बात को भी ध्यान रख लीजिएगा। नमस्कार।